Warm welcome to all the students of Daudbhoy Fazalbhoy Primary School, Standard Second, Ward B, Subject Hindi. और टॉपिक है अह की मात्रा वाले शब्द। ये जो आप चिन्ह देख रहे हैं ना बच्चों, ये इसमें अ की मात्रा में ये चिन्ह बहुत मायने रखते हैं। जब यह किसी भी वर्ण में लगते हैं, लाइक ल, म में लग गया तो ये हो जाएगा मह, और जब हम आगे न जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा नमः। ओके, तो इस इस चिन्ह की बहुत विशेषताएं हैं, वो आगे हम पढ़ेंगे इस प्रेजेंटेशन के थ्रू। ओके, ठीक है। अभी पहले तो हिंदी में बारह प्रकार की मात्राएं हैं। कितने प्रकार की बच्चों? बारह प्रकार की। उसमें से देखो एक एक करके मैं बताती हूँ आपको। आ, आ की मात्रा है ये। ई, ई की मात्रा है ये, छोटी ई की मात्रा है। बड़ी ई, बड़ी ई की मात्रा होती है ऐसी। ऊ, छोटा ऊ की मात्रा होती है ऐसी। बड़ा ऊ की मात्रा होती है इस तरह, जैसे पूंछ बनाते हैं ना, टेल, वैसी। रू, ये रू की मात्रा है। ए, ए की मात्रा होती है ऐसी। ए, ए की मात्रा होती है इस तरह से। ओ, ओ की मात्रा होती है इस तरह से। औ, औ की मात्रा होती है ऐसी। अम, इसके पहले वाले पीरियड में हिंदी के सेशन में हमने अम की मात्रा पढ़ी थी, ठीक है। अम की मात्रा होती है ऐसी। तो आज हमारी मात्रा है अह, ये वाला अह, जिसमें दो बिंदु लगाते हैं हम, ठीक है। अब चलो अह से बनाए हुए सारे शब्द हम पढ़ेंगे। अतः का अर्थ होता है देयरफॉर। पुनः का अर्थ होता है अगेन। प्रातः इसका अर्थ होता है मॉर्निंग। नमः इसका अर्थ होता है नमस्ते। निःसंकोच, निःसंकोच का अर्थ होता है फील फ्री, यानी हम किसी भी व्यक्ति विशेष से जब बात करते हैं तो हम निसंकोच होके बात करते हैं। अब देखो, जब हम वर्णों में यह श-, मात्राएँ लगाते हैं अह की तो देखो कैसे इसे बोलते हैं। कह, खह, गह, घह, चह, छह, जह, झह, टह, ठह, डह, ढह। ठीक है? तह, थह, दह, धह, नह, पह, फह, बह, भह, मह, यह, रह, लह, वह। शह, सह सह, ह, छह, त्रह, ज्ञ, श्रह। अब देखो, अतः इसलिए, शनैः धीरे, पुनः दोबारा, प्रायः अधिकतर, अंततः आखिर में, स्वतः अपने आप, मूलतः मूल रूप से, फलतः इसलिए, मुख्यतः मुख्य रूप से, क्रमशः एक एक करके, शतशः सौ बार, विशेषतः खास तौर पर, संभवतः शायद, परिणामतः नतीजा, निस्संदेह अवश्य, दुस्वप्न बुरा सपना। अब हम इसके बारे में पिक्चर को देखकर एक एक सेंटेंस बनाएँगे, ओके? तो इसको देख के क्या लग रहा है? एक लड़की सुबह सुबह उठ रही है, तो इसको हम हिंदी में कैसे बोलेंगे? अगर समझो लड़की का नाम हम रेखा रखते हैं तो हम बोलेंगे रेखा प्रातः छः बजे उठती है। रेखा प्रातः छः बजे उठती है। अब देखो आपको क्या दिख रहा है? ये कछुआ धीरे धीरे चल रहा है, तो हम बोलेंगे शनैः शनैः। कछुआ शनैः शनैः चलता है। कछुआ शनैः शनैः चलता है। यह शुद्ध हिंदी है हाँ बच्चों, शनैः शनैः यानी धीरे धीरे। इस बच्चे का नाम नमन है, तो इसके बारे में हम वाक्य बनाएँगे। नमन को भूख लगी थी, अतः उसने खाना खाया। नमन को भूख लगी थी, अतः उसने खाना खाया।
अजय ने सूरज को नमः किया, यानी प्रणाम किया, यानी विश किया। ओके, अजय ने सूरज को नमः किया, नमस्कार किया। काम गलत हो जाने के कारण गौरी को पुनः लिखना पड़ा, यानी उसका होमवर्क रॉन्ग हो गया तो उसने फिर से फिर से रिवीजन के लिए फिर से उसको फिर से लिखा। काम गलत हो जाने के कारण गौरी को पुनः लिखना पड़ा। ठीक है, आप ये अह के शब्द रिवाइज करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे और हिंदी वर्कबुक में इस अहकार को कंप्लीट करेंगे। Thank you and have a nice day बच्चों।